Friends, welcome to my kitchen. इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, तीन छोटी इलायची, हरी इलायची, दो सूखे लाल मिर्च, ड्राई रेड चिली कश्मीरी। इसमें हम डालेंगे का छः काली मिर्चें, तीन लौंग और एक छोटा चम्मच जीरा, क्यूमिन सीड्स। इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून धनिया के सीड्स और दो टेबल स्पून तिल के सीड्स, तिल सेसमी सीड्स। इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून कोकोनट और दो टेबल टी स्पून खसखस डालेंगे। खसखस, तिल, नारियल, धनिया के सीड्स। तो ये मैं डाल रही हूँ सेसमी सीड्स, कोकोनट डेसिकेटेड। इसमें डालें थोड़ा टुकड़ा जावित्री मतलब मेस का। और अब हम इन सबको भून लेंगे लो फ्लेम पे, हल्का हल्की गैस पे भूनें ताकि मसाले जले नहीं और खुशबू बरकरार रहे। और मसाला ठंडा करने के बाद ही पीसना है। गरम गरम पीसेंगे तो मिक्सी में सारे मसाले जल सकते हैं। और मिक्सी को भी ठंडा करके रोक रोक के फिर मसाला पीसें धीरे धीरे ताकि मसाले जले नहीं। गर्म, ये देखिए मेरा मसाला अब ठंडा हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ। इतना ठंडा है कि मैं हाथ भी लगा रही हूँ, देखा आपने। तो ये मसाला साइड में रख दें। इसमें डालें एक चौथाई कप दही। हम दही से सॉस बनाएंगे, पानी नहीं डालेंगे। इसमें डालें एक छोटा चम्मच जीरा, क्यूमिन सीड्स। मैं parsley की चटनी बना रही हूँ। दो छोटे चम्मच नींबू का रस, लेमन जूस, नमक हस्ब ज़ायका डालेंगे हम इसमें। और इसमें मैं डालूँगी एक कप parsley. अगर आपके पास parsley नहीं है तो आप धनिया डाल दें। मैं parsley की चटनी बना रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही बनती है धनिया की तरह, बहुत टेस्टी होती है ये भी, ज़रूर आप ट्राई करिएगा। तो ये मैंने फ्रेश parsley लिया। तो ये रही हमारी ग्रीन चटनी भी बनकर तैयार। ये देखें ग्रीन चटनी तैयार है। और ब्लेंडेड मसाला जो हमने बनाया था वो हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। चटनी को साइड में रख दें। इसमें डालें हस्ब ज़ायका नमक और दो कप गोभी को हम बॉयल कर लेंगे। तो नमक हस्ब ज़ायका, ये फूल मैंने बड़े बड़े काटे हैं गोभी के। तो ये पकने के बाद फिर फ्राई करेंगे ना तो ये साइज़ में श्रिंक होती है, तो इसीलिए आप बड़े बड़े फ्लावर्स काटें। दो कप गोभी है, इसे हम बॉयल करेंगे सिर्फ पाँच मिनट तक, घड़ी देखकर मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट फ्राई कर बॉयल करेंगे। इसमें हम डालेंगे parsley की डंडियाँ, इससे अच्छा फ्लेवर आता है। बाद में हम ये डंडियाँ अलग कर देंगे। तो ये मैंने छान ली है गोभी, ये देखें नरम हो गई है। और मैंने parsley की स्टिक्स अलग कर दी थी, वो फेंक दें। जो और अब हम इस ये उबली हुई गोभी डालेंगे और इसमें ये parsley की डंडी हटा दें जो बची हुई है। अब हम इसमें डालेंगे ये ब्लेंडेड मसाला। तो ये मैं पूरा डाल रही हूँ इसमें, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं।
अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप मसाले को इसमें कोट कर दें। कोल्हापुरी मसाला जो हमने बनाया था, इसमें अब हम डालेंगे नमक, थोड़ा डाल दें क्योंकि हम आटा डालेंगे ना कॉर्नफ्लोर और मैदा तो नमक की ज़रूरत पड़ेगी, वरना वो फीका फीका लगेगा। तो एक चौथाई कप डालें मैदा, एक चौथाई कप डालें cornflour. One by four cup all purpose flour, one by four cup cornflour. दोनों को आधा आधा डालें और इसे मिक्स कर दें हाथों से। दो छोटे चम्मच नींबू का रस डाल दें और दो टेबल स्पून पानी डाल दें इसमें। जो गोभी को उबालने में पानी इस्तेमाल किया था ना, वो डाल दें दो टेबल स्पून ताकि कोटिंग अच्छे से हो जाए इसके ऊपर। तो ये तैयार है। अब तेल को मैंने गरम करने के लिए रख दिया था पहले ही। गोभी पकी हुई है, हमें हाई फ्लेम पे अब कुकिंग करनी है क्योंकि गोभी पकी हुई है, सिर्फ हमारा ऊपर से जो कोटिंग है उसे पकाना है। तो आपको सारी फ्राइंग हाई फ्लेम पे करनी है, तो इस बात का ध्यान रहे। तो हम गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। पहले हम दोनों बैचेस को लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे, उसके बाद हम हाई फ्लेम करेंगे, धुएंदार स्मोकी ऑयल करेंगे और हाई फ्लेम पे डार्क गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। तो ये देखें पहला बैच फ्राई हो गया है। अब ये मैं दूसरा बैच फ्राई कर रही हूँ। फ्लेम हाई है पूरे प्रोसेस में, तो इसे भी फ्राई करके हम लाइट गोल्डन ब्राउन निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये भी पक गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। और अब तेल को धुएंदार गरम करना है बिल्कुल हाई स्मोकी हीट पे, क्योंकि हमें गोभी क्रिस्पी करनी है। तो ये पूरा बैच आप इसमें डाल दें दोनों बैचेस और हाई फ्लेम पे डार्क गोल्डन ब्राउन फ्राई करें। तो ये आप जब अब निकालेंगे ना तो इतनी क्रिस्पी और इतनी कुरकुरी आवाज़, अंदर से सॉफ्ट ज़बरदस्त गोभी बनी है। देखा डार्क गोल्डन ब्राउन कलर आ गया। तो इसे हम हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। अपना ख्याल रखें। Thank you for watching. Yummy Kolhapuri gobi. Thank you.